Hello home science competitors, मैं हूं डॉक्टर वंदना गुप्ता और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं नवंबर 17 का पेपर, जो कि थर्ड पेपर है और इसका पार्ट टू है। ऑलरेडी हम 10 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, आज हम 11वें क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे। ये है हमारा channel home science let's crack it. Like करिए, सब्सक्राइब करिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ग्यारहवां number question, which one of the following is not a form of feedback in mass communication. और इसका हिंदी भी हम डिस्कस करेंगे, तो इसके लिए परेशान बिल्कुल भी मत होइए। चलिए, तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो है तीसरा आंसर, न्यूज हेडलाइन। ओके, तो यहाँ पर जो पूछ रहा था, एक मिनट, हाँ यहाँ पर ये सॉरी, यहाँ पर जो क्वेश्चन है ये पूछ रहा है कि यहाँ पर फॉर्म ऑफ फीडबैक नहीं है, यानी कि मास कम्युनिकेशन में जो है कौन सा यहाँ पर फीडबैक का रूप नहीं है। तो न्यूज हेडलाइंस ये कोई फीडबैक नहीं है, न्यूज हेडलाइंस आप देखते हो उस पर कोई आप फीडबैक नहीं देते हो, ठीक है। Letter to the editor, live phone ins और टीआरपी, ये सब क्या है, ये फीडबैक के फॉर्म है। फिर है बारह number question, an interactive PLA tool to collect data for planning and extension programme is sociometry, seasonal diagramming, scatter diagramming या फिर सीक्वेंसिंग। तो पीएलए टूल कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं पिक्चर के थ्रू। तो यहाँ पर जो इसका आंसर होगा वो है दूसरा, सीजनल डायग्रामिंग होता है, वो पीएलए टूल है, एक इंटरेक्टिव पीएलए टूल है, ठीक है। फिर आता है थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, सॉरी थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, following agencies provide data for nutrition monitoring in India, NFHS, CPWD, NSSO, FSSAI, CBHI। तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो इंडिया में हमारे न्यूट्रिशन को मॉनिटर करने के लिए कौन-कौन सी एजेंसियां डेटा प्रोवाइड करती हैं। ओके, तो यहाँ पर जो आंसर है वो है एक तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है, ठीक, और दूसरा है NSSO और CBHI। फुल फॉर्म यहाँ पर हमने सबका लिख दिया है जिससे कि आप इसके फुल फॉर्म भी जान सको। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे इस टाइम पर जो है पांचवा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुआ है और ये फैमिली से रिलेटेड हेल्थ सर्वे करता है, जैसा कि नाम से पता चल रहा है। तो इसमें जैसे कि मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट है, जो मातृ मृत्यु दर है, बच्चे की मृत्यु दर है, शिशु की मृत्यु दर है, ओके। इसके अलावा कुपोषण से संबंधित स्टंटेड चिल्ड्रन है, वेस्टेड चिल्ड्रन है, या फिर जो ओवरवेट चिल्ड्रन है, अंडरवेट चिल्ड्रन है, तो इनका डेटा प्रोवाइड करता है कि कितनी परसेंटेज हमारे इंडिया में जो चाहे वो स्टंटेड हो, चाहे वो वेस्टेड हो, चाहे वो अंडरवेट चिल्ड्रन हो, उनका कितना परसेंटेज है। तो ये जो है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पांचवा इस समय हुआ है। इसके पहले चार, तीन और इस तरीके से हो चुके हैं हेल्थ सर्वे। ओके, तो ये डेटा प्रोवाइड करता है। NSSO क्या है? ये सोशियो इकोनॉमिक डेटा प्रोवाइड करता है, जो सामाजिक आर्थिक डेटा है वो प्रोवाइड करता है। और CBHI ये जितने भी कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं उनसे रिलेटेड डेटा प्रोवाइड करने का काम करता है। ओके, कम्युनिकेबल का मतलब है जो कि समुदाय में फैलने वाली बीमारियां, जैसे कि प्रेजेंट टाइम पर आपने देखा होगा डेंगू हो गया, टाइफॉइड हो गया, मतलब फीवर वगैरह जो होता है फैल जाता है, यानी कि समुदाय में जो फैलता है, ठीक है, एक को हुआ दूसरे को हुआ, यानी कि हम कह सकते हैं इन्फेक्शन से हो रहा है, चाहे वायरल हो चाहे बैक्टीरियल हो, कोई भी हो सकता है। और नॉन कम्युनिकेबल का है मतलब है जो कि संक्रमण से नहीं फैल रहा है, बल्कि जेनेटिक हो सकता है, जैसे कि हार्ट डिजीज हो गई, डायबिटीज हो गया, कैंसर हो गया, या फिर लिवर की कोई प्रॉब्लम हो गई, तो ये सब नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में आती हैं। तो इनसे रिलेटेड जो डेटा है वो प्रोवाइड करता है CBHI, Central Bureau of Health Intelligence. CPWD आप देखो Central Public Works Department, PWD आप सभी जानते हो। FSSAI जो है Food Safety and Standards Authority of India, तो जितने भी पैकेज्ड फूड आइटम आते हैं, चाहे वो कैंड हो, चाहे वो आ, ये पेपर बैग हो, ठीक है, पेपर पैक्ड हो, तो ये क्या करता है, जो भी फूड आइटम्स होते हैं वो कितना सेफ हैं और वो कितने स्टैंडर्ड क्वालिटी के हैं, उनको ये अथॉरिटी देने का काम करता है। यानी कि जो एक FSSAI का स्टैंडर्ड है उस पर इनको खरा उतरना होता है। तभी आपने देखा होगा जितने भी पैकेज्ड फूड आइटम आते हैं उसमें FSSAI का टैग लगा होता है या फिर लिखा होता है FSSAI। इसका मतलब है कि वो इससे ऑथराइज्ड है, इसके स्टैंडर्ड पर सही है और हमारे हेल्थ के लिए सेफ है। ओके, चलिए, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो यही है, ए, सी और ई। अब आते हैं हिंदी में भी देख लेते हैं इसको हम फटाफट। निम्नलिखित में से कौन सा जनसंचार में पुष्टि प्रदान नहीं करता? पुष्टि का मतलब हो गया फीडबैक। तो मुख्य समाचार आप सुनते हो, कोई फीडबैक नहीं देते हो। पत्र लिखना फीडबैक का फॉर्म हो गया। प्रसारण के दौरान फोन करना, ठीक है, आप फोन करके बताते हो तो वो भी आपका फीडबैक हो गया। टीआरपी आप जानते हो, टीआरपी के आधार पर ही कोई चैनल ग्रो करता है और कोई चैनल जो है डाउन होता है। फिर एक एक्सटेंशन कार्यक्रम की योजना बनाने के लिए एक परस्पर संवादात्मक पीएलए उपकरण है, तो वो है मौसमी आरेखन, सीजनल डायग्रामिंग। भारतवर्ष में पोषण संबंधी निगरानी के लिए आंकड़े निम्नलिखित संस्थाएं देती हैं, तो ये हम देख चुके हैं, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है, नेशनल सैंपल सर्वे और CBHI, ये तीनों हैं। दूसरा वाला आंसर इसमें सही है। अब आते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर है which of the following are retrospective method of diet assessment. तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है दूसरा ACE 24 hour recall method है, फूड फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन आया है और फूड बैलेंस शीट है, ठीक है। तो ये तीनों क्या है? रिट्रोस्पेक्टिव मेथड है डाइटरी असेसमेंट के। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा दिखा आपको। डाइटरी असेसमेंट जो मेथड होता है दो टाइप का होता है, एक होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट। ठीक है, अब देखिए डायरेक्ट का मतलब है जिसमें कि डायरेक्टली हम किसी भी व्यक्ति से जाकर के पूछ करके और उसका डाइट डाइट को एसेस करते हैं। ठीक है, और इनडायरेक्ट का मतलब है जिसमें हम सेकेंडरी इंफॉर्मेशन का यूज करते हैं। यहां पर हम सेकेंडरी इंफॉर्मेशन का यूज करते हैं और यहां पर हम कहें प्राइमरी इंफॉर्मेशन डायरेक्ट इंडिविजुअल से जाकर के। ठीक है, सेकेंडरी इंफॉर्मेशन का मतलब है कितनी फूड सप्लाई हो रही है, कितना फूड एक्सपेंडिचर हो रहा है, या फिर कृषि का स्टेट क्या है, एग्रीकल्चर स्टेटस क्या है, तो इन सब के आधार पर जो है हम एसेस करते हैं। लेकिन डायरेक्ट में हम डायरेक्ट इंडिविजुअल से जाकर के या फिर जो भी हमें रिकॉर्ड लेना है हम डायरेक्ट जाकर के प्राइमरी इंफॉर्मेशन के थ्रू डेटा कलेक्ट करते हैं। इनडायरेक्ट में नेशनल और हाउस होल्ड लेवल पर आता है। हाउस होल्ड का मतलब हो गया हाउस होल्ड लेवल पर जो कंजप्शन हो रहा है, एक्सपेंडिचर हो रहा है, उसके सर्वे के आधार पर हम डेटा कलेक्ट करते हैं। और नेशनल का मतलब हो गया फूड बैलेंस शीट, यानी कि राष्ट्रीय जो है स्तर पर अगर हम बात करें नेशनल लेवल पर तो फूड बैलेंस शीट का यूज किया जाता है। फूड बैलेंस शीट में होता क्या है कि जितना कंजप्शन हुआ है, ठीक है, यानी कि जितना कंजप्शन हो रहा है हमारे राष्ट्रीय स्तर पर लोगों के द्वारा जो फूड का कंजप्शन हो रहा है उसके आधार पर फूड बैलेंस शीट तैयार की जाती है। ठीक, अब डायरेक्ट में है रिट्रोस्पेक्टिव और प्रोस्पेक्टिव और इनोवेटिव टेक्नोलॉजी। रिट्रोस्पेक्टिव में dietary history, 24 hour recall, food frequency questionnaire, indicators of dietary quality, screeners. Prospective में estimated food record, weighed food record और duplicate diet model. Innovative technology में जो प्रेजेंट टाइम पर आप देख रहे हो हर कोई यूज कर रहा है अपने डाइट को असेस करने के लिए, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट है, image assisted dietary assessment method है, मोबाइल बेस्ड टेक्नोलॉजी है, interactive computer and web based technology है, scan and sensor based technology है। तो ये सब करंट के हैं, इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज का यूज किया जा रहा है प्रेजेंट टाइम पर। तो अब यहाँ पर बात आती है जो क्वेश्चन पूछा गया है रिट्रोस्पेक्टिव। रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है? देखिए रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है कि आपने फूड कंज्यूम कर लिया, उसके बाद में हम डेटा का कैलकुलेट करते हैं, यानी कि जो न्यूट्रिएंट्स हैं, आपने कितना कार्बोहाइड्रेट लिया, प्रोटीन लिया, फैट लिया, विटामिन लिया, उसको हम फूड कंज्यूम करने के बाद में कैलकुलेट करते हैं। तो उस वही हम 24 आवर रिकॉल फूड फ्रीक्वेंसी में यही करते हैं कि आपने क्या क्या 24 घंटे में लिया उसको नोट करेंगे, फिर उसमें से हम देखेंगे कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स आपने कितनी कितनी मात्रा में लिए, फिर उसको स्टैंडर्ड से कंपेयर करेंगे। ओके, तो रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब ये होता है कि फूड कंज्यूम करने के बाद में आप जो है न्यूट्रिएंट कैलकुलेट कर रहे हो। प्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है कि कंज्यूम करने से पहले हम जो है न्यूट्रिएंट कैलकुलेट करते हैं। ओके, तो उसमें ये सारी चीजें आ जाती हैं। अब देखिए यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा कि असेसमेंट में यहाँ तो रेट्रोस्पेक्टिव में 24 आवर और फूड फ्रिक्वेंसी दिया है, लेकिन फूड बैलेंस शीट इनडायरेक्ट में दिया है। तो इनडायरेक्ट में तो है, लेकिन ये भी क्या है, रेट्रोस्पेक्टिव मेथड है। कैसे है? क्योंकि फूड बैलेंस शीट क्या होता है कि कितना कंजप्शन हो रहा है, राष्ट्रीय स्तर पर कितना लोगों के द्वारा कंज्यूम किया जा रहा है, तो उसको जानने के बाद यानी कि आफ्टर कंजप्शन बैलेंस शीट तैयार की जाती है। तो ये भी रेट्रोस्पेक्टिव में आ जाएगा, लेकिन ये इनडायरेक्ट मेथड के अंदर आएगा। ओके, चलिए अब आते हैं, तो उम्मीद करते हैं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। इसको हम के कोई एक और अलग से वीडियो तैयार करेंगे और जिसमें हम इसको डिटेल में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मेथड को डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए अब आते हैं 15 नंबर क्वेश्चन पर। Ascorbic acid is essential for maintaining the following function in the body. Collagen formation acts as a coenzyme, blood clotting acts as an antioxidant या फिर acts as a reducing agent. तो इसका जो आंसर है वो दूसरा है, एडीई। कोलेजन फॉर्मेशन करता है और एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है। तो जो एस्कॉर्बिक एसिड, जिसे कि हम क्या कह सकते हैं, विटामिन सी। ओके, तो यहाँ पर, हम्म, यहाँ मैं टाइप कर देती हूँ एस्कॉर्बिक एसिड को विटामिन सी साइंटिफिक नेम। ठीक है, विटामिन में इसको विटामिन सी कहा जाता है। ओके, चलिए, ओके, तो ये एस्कॉर्बिक एसिड को जिसे हम विटामिन सी भी कहते हैं, ये किस लिए जरूरी होता है, हमारे बॉडी में कौन सा फंक्शन करता है? कोलेजन का फॉर्मेशन करता है। कोलेजन जो एक प्रोटीन है और हमारे पूरे शरीर में पाई जाती है, चाहे वो स्किन हो हमारी, चाहे बोन्स हो, चाहे कोई ऑर्गन हो, ठीक है, यानी कि पूरे बॉडी में कोलेजन होता है, ये प्रोटीन पाई जाती है, जिसके लिए विटामिन सी की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। और ये एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, आप सभी जानते हो विटामिन सी फलों में पाया जाता है, जितने भी सिट्रस फूड हैं, खट्टे फल, उनमें पाया जाता है, ठीक है, और, अ, वेजिटेबल्स में पाया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का काम करता है, एंटीऑक्सीडेंट। ओके, और रिड्यूसिंग एजेंट की तरह भी ये काम करता है। तो ये राइट आंसर हो गया। 16 नंबर क्वेश्चन है, following are the diagnostic criteria for metabolic syndrome. HDL cholesterol more than 60 mg per 100 ml of serum, serum triglyceride more than 150 mg per 100 ml, waist circumference more than 80 centimeter in females, fasting blood sugar less than 100 mg per 100 ml, BMI more than 23 kg per meter square. तो यहाँ पूछा है following are the diagnostic criteria for metabolic syndrome, यानी कि कोई भी metabolic syndrome है तो उसका डायग्नोस्टिक, डायग्नोस करने का क्राइटेरिया क्या है। ओके, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है तीसरा, बीसीई। ठीक है, B serum triglyceride more than waist circumference more than और बीएमआई मोर देन। ओके, जाहिर सी बात है जो एचडीएल कोलेस्ट्रॉल जिसे हाई डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं और इसको गुड कोलेस्ट्रॉल भी कहा जाता है, ये हमारे लिए अच्छा होता है। तो 60 mg से अगर आप अधिक लेते हो तो अच्छी बात है, होना चाहिए, ठीक है। एचडीएल यानी एचडीएल कोलेस्ट्रॉल का जो लेवल है वो मोर देन 60 mg पर 100 ml ऑफ सीरम होना चाहिए, तो ये तो सही है, तो ये कोई डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया नहीं हुआ। ओके, लेकिन सीरम ट्राइग्लिसराइड अगर 150 mg पर 100 ml से अधिक है तो इसका मतलब है कि ये परेशानी की वजह है। वेस्ट सर्कमफ्रेंस अगर 80 सेंटीमीटर से अधिक है फीमेल में तो इसका मतलब है वो ओबेसिटी की शिकार है। बीएमआई अगर 23 केजी पर मीटर स्क्वायर से अगर अधिक है तो भी इसका मतलब है कि वो ओवरवेट की ओर है, यानी कि ओवरवेट ओबेसिटी उसको हो सकता है, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये क्राइटेरिया, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया है। metabolic syndrome होने के चांसेस, अगर इसको कंट्रोल नहीं किया गया तो metabolic syndrome होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फास्टिंग ब्लड शुगर अगर 100 mg से कम है तो कोई बात नहीं, तो ये कोई ये क्राइटेरिया नहीं है क्योंकि कम तो होना ही चाहिए, ठीक है, और ये अधिक हो सकता है, तो क्राइटेरिया यहाँ पर जो मोर देन है वो हो जाएगा। फिर है 17 नंबर क्वेश्चन है, equipment found in the production area are griddle, charboiler, portion scale, deck oven, refrigerator, Clambell cooker. तो इसको मैं पिक्चर के माध्यम से भी आपको दिखाऊंगी कि ये सब होते क्या हैं। राइट आंसर बता देती हूँ। इसमें जो प्रोडक्शन एरिया में कौन-कौन से इक्विपमेंट, प्रोडक्शन एरिया में जहां पर फूड का प्रोडक्शन किया जा रहा है, तैयार किया जा रहा है, एक तो Griddle आएगा, Charboiler आएगा, Deck Oven आएगा और Clambell Cooker आएगा, ठीक है। ये सब प्रोडक्शन एरिया में रहने वाली चीजें हैं। पोर्शन स्केल, ये तो हम जाहिर सी बात है पोर्शन को मापने के लिए यूज करते हैं। रेफ्रिजरेटर का प्रोडक्शन एरिया में कोई काम नहीं है क्योंकि इसी स्टोरेज एरिया में रहेगा। अब ये होते क्या है, इसको मैं पिक्चर आपको दिखा देती हूँ, सॉरी ये है, आप देख सकते हो। ओके, सैंपल सर्वे ऑफिस, तो इसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, थोड़ा सा सैंपल सर्वे ऑफिस के बारे में है, अभी देखते हैं। Griddle, ओके, तो Griddle जो है ये आप देख सकते हो, ये पिक्चर है, ये पिक्चर है Griddle का, ठीक है। Griddle है जिस पर कि हम यहाँ पर इसको कुक किया जा रहा है, ठीक है। तवे, जैसे हम तवे पर जो है कुक करते हैं तो वैसे ही समझ लीजिए एक प्लेट होती है जिस पर कि इसको कुक किया जाता है। तो ये है Griddle. और Charboiler क्या होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है Charboiler, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हो रिब्स हैं, यानी कि ऐसे जैसे कि हम क्या करते हैं, कह सकते हैं कि आ, उसका यूज करते हैं <clears throat> टोस्टर वगैरह का यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ पर एकदम प्लेन स्मूथ सरफेस, हाँ सॉरी <laughs> एक्चुअली एग्जैक्टली जो वर्ड नहीं आ रहा था कि यहाँ पर स्मूथ सरफेस है, देख रहे हो आप, एकदम स्मूथ सरफेस पर यूज किया जा रहा है। Griddle का स्मूथ सरफेस होता है, जबकि Charboiler का आप देख रहे हो स्मूथ सरफेस नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे ग्रिलिंग करते हैं तो वैसे ही आप देख रहे हो स्मूथ सरफेस नहीं है, बल्कि इस तरीके से होता है Charboiler और इस पर कुक किया जाता है। और जो Clambell Cooker है, एक्चुअली यहाँ पर इन्होंने जो Clambell Cooker कहा गया है, तो ये जब मैं सर्च कर रही थी तो उसमें Clambell Cooker था, तो हो सकता है मे बी कुछ गलती हो उसमें, तो इस तरीके का ये कुकर होता है, ठीक है। तो ये भी प्रोडक्शन एरिया, चूंकि कुकर है तो प्रोडक्शन एरिया में ही यूज होगा। और Deck Oven है तो इस तरीके से जो Deck Oven होता है तो ये सिंगल भी हो सकता है, जैसे यहाँ पर तो ये डबल है, ये सिंगल भी हो सकता है, डबल भी हो सकता है, ट्रिपल भी हो सकता है, और इसमें चार पांच कई सारे हो सकते हैं। यानी जो Deck Oven आता है वो सिंगल एक दो तीन चार पांच कई सारे कंपार्टमेंट उसके हो सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है Deck Oven, तो ये भी प्रोडक्शन एरिया में ही आ जाएगा, ओवन में हम करते हैं। बस मैंने यहाँ पर पिक्चर दिखा दिया आपको कि होता कैसे Griddle, Charboiler, Deck Oven और Clambell Cooker ये कैसे होते हैं, देखने में कैसे लगते हैं। रेफ्रिजरेटर आप सभी जानते हो, इसमें कुछ बताने वाली बात नहीं है। आहार आकलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व प्रभावी विधियां हैं? तो ये हम देख चुके हैं, 24 घंटे अनुस्मरण विधि है, भोजन आवृत्ति प्रश्नावली है और भोजन बैलेंस शीट है। फिर है शरीर में निम्न कार्यों को बनाए रखने के लिए एस्कॉर्बिक एसिड अनिवार्य, यानी कि विटामिन सी किस लिए जरूरी है? कोलेजन के लिए जरूरी है, एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और रिड्यूसिंग कारक का भी ये काम करता है। फिर आते हैं metabolic syndrome के निदान में निम्नलिखित मानदंड क्या है? तो सीरम में ट्राइग्लिसराइड की मात्रा अगर डेढ़ सौ मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल से अगर अधिक है तो metabolic syndrome के होने के चांसेस हैं। महिलाओं में कमर की परिधि अट्टीस, सॉरी, <laughs> अस्सी सेंटीमीटर से अगर अधिक है तभी metabolic syndrome होने के का हो सकते हैं, और बीएमआई तेईस केजी पर मीटर स्क्वायर से अगर अधिक है तो metabolic syndrome. Metabolic syndrome जैसे डायबिटीज हो गया, हार्ट डिजीज हो गया, ठीक है, तो ये सब metabolic syndrome है जिसमें कि हमारा मेटाबॉलिज्म डिसबैलेंस हो जाता है। चलिए अब आते हैं सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, उत्पादन कार्यस्थल में पाए जाने वाले उपकरण कौन कौन से हैं? Griddle है, Charboiler है, Deck Oven है और Clambell Cooker है। फिर आते हैं eighteen number question, some tools needed for problem solving are, ठीक है, pareto chart, check sheet, profit and loss statement, cause and effect diagram, standardized recipes या फिर प्रोसेस चार्ट। तो कौन से टूल्स हैं जो कि प्रॉब्लम सॉल्विंग में उनकी जरूरत होती है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है तीसरा, A B D F, pareto chart, check sheet और Cause & Effect Diagram और प्रोसेस चार्ट, ये सब प्रॉब्लम सॉल्विंग में काम आते हैं, ठीक है। अब ये होते क्या हैं तो इसको मैं आपको दिखा देती हूँ। pareto chart, ये देखिए pareto chart होता क्या है? pareto chart को पैरेटो आरेख और पैरेटो विश्लेषण भी कहा जाता है, ठीक है, पैरेटो विश्लेषण या फिर पैरेटो आरेख भी कहा जाता है। इसका नाम इतालवी अर्थशास्त्री विल्फ्रेडो पैरेटो के नाम पर रखा गया है, यानी कि इन्होंने इसकी खोज की थी, इस वजह से इनको इन्हीं के नाम पर, विल्फ्रेडो पैरेटो के नाम पर इसका pareto chart रखा है, जिसमें पैरेटो सिद्धांत का वर्णन किया, जिसके अनुसार, इनके अनुसार कई घटनाओं के लिए लगभग 80% परिणाम 20% स्थितियों से आते हैं। इस धारणा का उपयोग किसी भी देश के व्यापारिक लाभ, ओके। फिर ये संभाव्यता और सांख्यिकी का एक हिस्सा है। अब आते हैं pareto chart पर। pareto chart एक बार ग्राफ या बार और लाइन ग्राफ का संयोजन है, यानी सिर्फ बार ग्राफ भी हो सकता है या फिर बार ग्राफ और लाइन ग्राफ दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। ये इस चार्ट का उपयोग करने का उद्देश्य बार ग्राफ चार्ट में डेटा के एक सेट का प्रतिनिधित्व करना है। व्यक्तिगत मानों को बार की लंबाई द्वारा दर्शाया जाता है और रेखा संयुक्त कुल को दर्शाती है। ओके, यानी कि टोटल को जो लाइन ग्राफ शो करता है और व्यक्तिगत जो मान होते हैं, इंडिविजुअल जो डेटा है, उनको बार के द्वारा दर्शाया जाता है। मान ग्राफ में सबसे लंबी पट्टी से छोटी पट्टी तक व्यक्त किए जाते हैं। ये चार्ट भी एक्सेल शीट पर उपयोग करके बनाए जाते हैं। मूल से ग्राफ प्रत्येक श्रेणी के लिए बड़ी मात्रा में जानकारी पर सांख्यिकीय जानकारी देते हैं, इसलिए यह गणितीय सांख्यिकी का एक हिस्सा है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल देते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे ग्राहकों से प्राप्त समीक्षाओं और रेटिंग के अनुसार एक्स वाई जेड कोई रेस्टोरेंट है तो एक्स वाई जेड रेस्टोरेंट के लिए फीडबैक विश्लेषण का एक चार्ट तैयार करना है, यानी कि जो कंज्यूमर के द्वारा एक्स वाई जेड कोई रेस्टोरेंट है उसके लिए जो भी वहां पर कस्टमर आते हैं तो वो उनका जो फीडबैक है उसका उसको एनालाइज करना है चार्ट के माध्यम से, ठीक है। अब यहाँ पर ग्राहकों को चार बिंदुओं की एक चेकलिस्ट दी जाती है और जिसके आधार पर उन्हें रेटिंग देनी है दस में से, ठीक है। अब रेटिंग में जो चेकलिस्ट दी गई उसमें चार बिंदु कौन-कौन से हैं? भोजन के स्वाद के आधार पर, भोजन की गुणवत्ता के आधार पर, कीमत के आधार पर और उनके प्रेजेंटेशन यानी कि प्रस्तुति के आधार पर उनको दस में से रेटिंग देनी है। ओके, अब इस पर ये चार्ट तैयार किया जा रहा है, pareto chart. तो यहाँ पर हम देखते हैं कैसे एक्स वाई जेड रेस्टोरेंट के लिए जो फीडबैक उन्होंने दिया है उसके लिए pareto chart बनाया गया है, टेस्ट के लिए, क्वालिटी, प्राइस और प्रेजेंटेशन। तो यहाँ पर दस में से इनको देना है तो इन्होंने आठ में से दिया हुआ है, जैसे टेस्ट के लिए, क्वालिटी, प्राइस, प्रेजेंटेशन, ठीक है। तो ये क्या है? ये तो बार ग्राफ है जो आप देख रहे हो, ये बार ग्राफ है और ये लाइन ग्राफ है। तो लाइन ग्राफ क्या है? दोनों का संयोजन है, बार का, ठीक है, और इसका, दोनों रेटिंग का, दोनों का संयोजन है, यानी कि ये कंबाइंड रेखा प्रेजेंट कर रहा है और जो इनकी टेस्ट है, जो रेटिंग उन्होंने दी है, इसको बार ग्राफ का, यानी कि या जो pareto chart है इसमें लाइन का और बार ग्राफ दोनों का ही यूज किया जा रहा है फीडबैक के लिए। तो ये होता है pareto chart, ठीक है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग का काम कर रहा है कि फीडबैक कितना है, तो उसके लिए यहाँ पर ये इसका उपयोग किया जा रहा है। इस प्रकार pareto chart बार के साथ एक रेखा खींचने के लिए आवृत्ति के प्रतिशत और उपायों के संचयी प्रतिशत पर विचार करता है, साथ ही संचयी प्रतिशत 100 तक जुड़ जाता है। चलिए ठीक है, तो ये पिक्चर हमने देख लिया। अब checksheet क्या होती है, तो इसका मतलब है जो pareto chart का उपयोग किया जाता है प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, किसी भी रेस्टोरेंट कितना अच्छा है उस टेस्ट के मामले में, उसकी क्वालिटी के मामले में, ये ठीक है, प्रेजेंटेशन के मामले में कितना अच्छा है, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर दिया गया रेटिंग के माध्यम से, pareto chart के माध्यम से। checksheet, अब मान लीजिए कंप्यूटर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, उसके लिए checksheet का मतलब कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर हम सिर्फ एक एग्जाम्पल ले रहे हैं कि कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी समस्या है तो उसके लिए checksheet का प्रयोग किया जा रहा है। यहाँ पर प्रॉब्लम लिखी हुई है, नेटवर्क प्रॉब्लम है, सर्वर है, ईमेल सर्वर एसेस का प्रॉब्लम है, और यहाँ पर उनका वीकली स्टेटस देखा जा रहा है। पहले वीक में कैसा था, दूसरे में था कैसा था, तीसरे में, चौथे में, और टोटल यहाँ पर कर लिया जाता है। तो इससे पता चल जाता है checksheet के माध्यम से कि कंप्यूटर रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है या फिर कोई भी अदर प्रॉब्लम है तो उसके आधार पर प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, फिर उसके बाद में आता है नेक्स्ट है, हाँ यहाँ पर जो पहले मैं इसको थोड़ा सा बता देती हूँ, जो Cause & Effect Diagram है, ओके, ये भी प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड है। जो Cause & Effect Diagram है इसको फिश बोन डायग्राम भी कहते हैं और इशिकावा डायग्राम भी कहते हैं। और ये एक टूल है जो कि use to identify analyse the root cause of a problem, यानी किसी भी समस्या का मूल कारण क्या है उसको पहचानना, उसका आइडेंटिफिकेशन करना और फिर उसको एनालाइज करना, यानी कि उसका विश्लेषण करना। तो ये Cause & Effect Diagram करता है, एक टूल की तरह काम करता है। इसको फिश बोन डायग्राम या फिर इशिकावा डायग्राम भी कहते हैं। इशिकावा क्यों कहते हैं? क्योंकि इसको डॉक्टर काओरू, काओरू इशिकावा ने इसको, अ, जो है क्रिएट किया था। ओके, इन्होंने ही इस, अ, टूल को डेवलप किया है, इसी वजह से इनके नाम पर इसको इशिकावा डायग्राम भी कहते हैं। और कब किया था? ये 1960 में किया था। ये एक क्वालिटी कंट्रोल टूल है for the Japanese manufacturing industry, यानी कि जो जापानी, अ, जापान की एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री थी उसके लिए इन्होंने एक ये टूल तैयार किया था जो कि क्वालिटी कंट्रोल करने का काम करता है। Okay, fishbone diagram is used to visually display the potential causes of a problem, यानी कि किसी भी समस्या का कारण क्या है उसको प्रेजेंट करता है, डिस्प्ले करता है, और उसका संबंध टू द इफेक्ट और आउटकम बीइंग एग्जामिन्ड, और उसका जो इफेक्ट होगा, उसका जो प्रभाव होगा, उसके बीच में उसका संबंध बताता है। The effect is typically placed at the head of the diagram, यानी डायग्राम में हेड हेड पर जो है उसका इफेक्ट होता है और जो मेन कॉज है, जो मेन रीजन है, ठीक है, प्रॉब्लम का, वो जो है इसके बोन्स या फिर इसके ब्रांचेस के द्वारा दर्शाया जाता है। तो यहाँ पर आप पिक्चर देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। देख रहे हो फिश बोन डायग्राम, ये फिश है तो हेड पर क्या है, इफेक्ट है, ओके, और इसकी जो बोन्स हैं या फिर हम कहें ब्रांचेस हैं वो इसके मेन कॉज हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर भी, अ, कंप्यूटर का ही एग्जांपल दिया गया है कि क्या रीजन हो सकता है, ठीक है, किसी भी इंडस्ट्री में अगर कुछ प्रॉब्लम है, मैन पावर की प्रॉब्लम है, मेथड सही नहीं है, मटेरियल सही नहीं है, मशीन सही नहीं है, मेजरमेंट सही नहीं है, या फिर मदर नेचर नहीं सही है। इसके और भी सब हेडिंग्स हैं। मटेरियल्स में क्या हो सकता है, बैड सीडी है, रॉन्ग सीडी है, मेथड क्या है, इंसर्टेड सीडी रॉन्ग है, मतलब सीडी को गलत तरीके से इंसर्ट किया गया है, अपसाइड बैक है, या फिर मशीन की पावर फेलियर हो गया, हार्डवेयर करप्ट हो गया, हार्डवेयर इशू है, मेमोरी एनफ नहीं है, मेजरमेंट सही नहीं है, मैन पावर यानी कि उनको ट्रेनिंग अच्छे से नहीं दी गई है, या फिर वो इंस्ट्रक्शन अच्छे से फॉलो नहीं कर रहे हैं, मतलब क्या रीजन, क्या कारण है। तो Cause & Effect Diagram जो है, जिसको फिशबोन डायग्राम भी कह रहे हैं, ये भी किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक बेस्ट टूल होता है। ओके, चलिए प्रोसेस चार्ट आप सभी जानते हो, प्रोसेस चार्ट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, पिछले, अ, जो वीडियो था उसमें हमने प्रोसेस चार्ट डिस्कस किया हुआ है, तो वो भी स्टेप बाय स्टेप प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक तरीका है। चलिए अब आते हैं 19 नंबर क्वेश्चन पर। Which of the following fibres are stretch fibres? Neoprene, spandex, sisal या फिर लायोसेल। तो यहाँ पर मैंने इसके नाम लिख दिए हैं। जो नियोप्रीन, जो स्ट्रेच फाइबर है इसका राइट आंसर है ए और बी है, नियोप्रीन है और स्पैंडेक्स है। ओके, तो ये दोनों क्या है, स्ट्रेच फाइबर। स्ट्रेच फाइबर का मतलब है जो कि स्ट्रेच हो सके, फैल सके। तो नियोप्रीन ये एक सिंथेटिक इलास्टोमेरिक फाइबर है और स्पैंडेक्स दोनों ही सिंथेटिक इलास्टोमेरिक फाइबर हैं। तो आप जानते ही हो जो, अ, फाइबर्स होते हैं दो टाइप के होते हैं, एक नेचुरल होते हैं और एक मैन मेड होते हैं। ठीक है, मैन मेड के अंदर ही आपके सिंथेटिक फाइबर्स आ जाते हैं। उसमें भी कई सारे हैं, सेलुलोजिक फाइबर्स हैं, एनिमल फाइबर्स हैं और जो है मिनरल फाइबर्स हैं। तो दोनों में ही, नेचुरल में भी और जो मैन मेड फाइबर हैं दोनों में ही आते हैं। ओके, तो जो यहाँ पर स्ट्रेच फाइबर की बात की जा रही है, मैन मेड फाइबर का मतलब है जो कि मैन के द्वारा बनाया जा रहा है, यानी कि हमारे द्वारा जो क्रिएट किया जा रहा है, ठीक है, जिन्हें कि हम सिंथेटिक भी कहते हैं। केमिकल्स का यूज किया जाता है जिसमें। और सीसल जो है ये नेचुरल सेलुलोजिक फाइबर है और जो लायोसेल है ये मैन मेड सेलुलोजिक फाइबर है। अब यहाँ पर मैन मेड सेलुलोजिक, जैसे हमने कहा कि नेचुरल और मैन मेड दो टाइप के फाइबर होते हैं। नेचुरल में भी आपका सेलुलोजिक, एनिमल फाइबर और मटे जो है मिनरल फाइबर आता है। वैसे ही जो मैन मेड फाइबर होते हैं उसमें भी सेलुलोजिक आता है और, अम, एनिमल तो नहीं कह सकते, लेकिन सेलुलोजिक और जो है सिंथेटिक आ जाते हैं। मैन मेड सेलुलोजिक का मतलब ये है कि जिसमें कि जो केमिकल्स का जो प्रोसेसिंग होती है, यानी कि जो मेन जो प्रोडक्ट होता है यूज किया जाता है, वो सेलुलोजिक होता है, यानी कि वो पेड़ पौधों से प्राप्त किया जाता है। जैसे पेड़ की लुगदी हो गई, ठीक है, यानी पेड़ के पार्ट होते हैं वो लिया जाता है, प्रोडक्ट होता है पेड़ का, यानी कि नेचुरल होता है, जो प्रोडक्ट होगा वो नेचुरल होगा, लेकिन उसमें केमिकल्स मिला करके और केमिकल प्रोसेसिंग के द्वारा फाइबर तैयार किया जाता है, तो उसको मैन मेड सेलुलोजिक बोलते हैं। ठीक है, सेलुलोजिक का मतलब है जो वनस्पति पेड़ पौधों से प्राप्त हो रहा है, तो प्रोडक्ट तो नेचुरल होगा, लेकिन जो उसकी प्रोसेसिंग होगी और उसमें केमिकल्स और मिला करके फिर फाइबर तैयार किया जाता है। लेकिन जो नेचुरल होते हैं, नेचुरल सेलुलोजिक जो होंगे, उसमें नेचुरली ही जो पेड़ पौधों से, अ, प्रोडक्ट मिलेंगे, जो पेड़ पौधों के पार्ट होते हैं, उनसे जो है नेचुरली प्रोसेस के द्वारा फाइबर तैयार किया जाता है, जैसे कि हमारा कॉटन, जूट, ये सब है। ठीक है, रेयॉन भी मैन मेड सेलुलोजिक है। ठीक है, तो यहाँ पर ये हो गया 19 नंबर क्वेश्चन। फिर आते हैं structural jamming pucker can be prevented by using chain stitch, using thicker thread, using thinner thread, using lock stitch या फिर रेनफोर्सिंग द सीम। तो इसका जो राइट आंसर है वो दूसरा है, ACE, इसका मतलब using chain stitch, using thinner thread और रेनफोर्सिंग द सीम। तो structural jamming pucker can be prevented by, अब ये होता क्या है तो पहले हम इसकी हिंदी देख लेते हैं, उसके बाद में हम इसको पिक्चर देखते हैं, इसका पिक्चर सॉल्व करते हैं। समस्या हल करने के लिए कुछ आवश्यक साधन है, तो pareto chart क्या होता है बता चुके हैं, checksheet क्या होती है ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं, सॉरी ये नहीं होगा। कारण और प्रभाव आरेख, फिशबोन डायग्राम जिसे बोलते हैं, और प्रोसेस चार्ट बोलते हैं, तो इनको हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर है निम्नलिखित में से कौन से तंतु लचकदार हैं, तो ये है नियोप्रीन और स्पैंडेक्स। ठीक है, ये सिंथेटिक इलास्टोमेरिक फाइबर है। किन से structural jamming pucker को रोक दिया जा सकता है, तो चेन टाके के प्रयोग के द्वारा, पतले धागे के प्रयोग के द्वारा रोके जा सकते हैं और सीवन को पक्का करके। ठीक है, अब इसको मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ आपको पिक्चर, जिससे आपको क्लियर हो जाए कि ये होता क्या है। तो ये है सीम पकर। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर सीम पकर का मतलब क्या हुआ कि जब हम सिलाई करते हैं तो धागा अगर ज्यादा टाइट हो गया उसकी वजह से सिलाई अच्छी नहीं होती है, ठीक है, पुकरिंग इफेक्ट आता है। ठीक है, और अगर धागा लूज हो जाता है तो उसकी वजह से भी इस तरीके से सिलाई होती है, ठीक है, सही सिलाई नहीं होती है, और ये राइट है, जस्ट राइट सिलाई। ठीक है, तो सीम पुकर का मतलब यही है कि जब हम सिलाई करते हैं, ठीक है, तो सिलाई करने के दौरान जो सीवन है, जो सिलाई है, जब वो सही नहीं आती है तो या तो टाइट हो जाता है या फिर लूज हो जाता है, तो उसको पुकरिंग इफेक्ट बोलते हैं। ठीक है, सिलाई का सही ना होना एक तरीके से हम इसको कह सकते हैं।
तो यहाँ पर यही पूछा गया है कि कैसे सही किया जा सकता है, स्ट्रक्चरल जैमिंग को कैसे सही किया जा सकता है। तो इसमें जो जैमिंग होती है वो भी कई प्रकार की होती है। तो यहाँ पर चेन टाके के प्रयोग से इसको सही किया जा सकता है, पतले धागे का प्रयोग करके सही किया जा सकता है, या फिर सीवन को पक्का करके सही किया जा सकता है। ओके, तो यहीं पर हम अपने क्वेश्चन को खत्म करते हैं। फिर 21 नंबर क्वेश्चन से नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आया हो, जो समझाया हमने, अगर आपको समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, तो लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें अगर नए हैं तो। ओके, इसके जो भी पीडीएफ होगा, जब भी ये पूरा पेपर कंप्लीट हो जाएगा तो मैं home science let's crack it का जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वहीं पर इसको शेयर कर दूंगी, वहां से आप इसको ले सकते हो। इसके जो डिटेल्स हैं, एक्सप्लेनेशन है, वो भी मैं वहां पर शेयर कर दूंगी, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से वहां पर ले सकते हैं। ओके, अगर आपको जो भी टॉपिक, जैसे कि कई बच्चों ने हमको, स्टूडेंट्स ने हमें शेयर किया है, कुछ टॉपिक्स बोले हैं, तो मैं कोशिश, पूरी कोशिश करूंगी कि जो भी आप टॉपिक कहते हो वो मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूं, उससे रिलेटेड वीडियो शेयर करूं। ओके, लेकिन बस थोड़ा सा आप वेट करिए, अभी अभी तो फिलहाल ये मैं पेपर सॉल्व करवा रही हूँ, ये सॉल्व हो जाए फिर जो भी आप टॉपिक कहोगे उसको भी मैं सॉल्व करवा दूंगी, और जल्दी ही जो रिसेंट के एग्जाम हुए हैं उसका भी पेपर मैं सॉल्व करवाऊंगी जैसे ही पेपर अवेलेबल होता है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye and take care.